राधे राधे एवरीवन, आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत बधाइयाँ। फ्रेंड्स, जन्माष्टमी के दिन भगवान श्री कृष्ण जी को सबसे पहले dhaniya panjiri का भोग लगाया जाता है। dhaniya panjiri के प्रसाद के बिना जन्माष्टमी का व्रत पूर्ण नहीं हो पाता है। dhaniya panjiri बनाना बहुत ही आसान है, मिनटों में ही ये प्रसाद बनके तैयार हो जाता है। तो इस जन्माष्टमी पर आप भी dhaniya panjiri का प्रसाद घर पर ही बनाएं और अपने कान्हा जी को, अपने लड्डू गोपाल जी को भोग लगाएं। तो चलिए देखते हैं कि dhaniya panjiri का प्रसाद कैसे बनाते हैं। सबसे पहले गैस जलाकर उस पर मैंने पैन रख लिया है और एक कटोरी मैंने यहाँ पर साबुत धनिया ले लिया। साबुत धनिया हमें लेना है, धनिया पाउडर नहीं लेना है। साबुत धनिया लेके उसे एक बार साफ कर लीजिएगा, फिर उसको पैन में रख के इस तरह से थोड़ा सा हम रोस्ट कर लेंगे। हल्का सा भूनना है हमें, इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, बस एक दो मिनट तक हमें इसे भूनना है। ज़्यादा भूनेंगे तो फिर कड़वा हो जाता है, इसलिए बहुत कम हमें इनको भूनना है। देखिए धनिया में हल्की हल्की सी जब खुशबू आने लगेगी तब हम धनिया को पैन से निकाल लेंगे। अब इसी पैन में हम आधी चम्मच देसी घी डाल लेंगे। देसी घी का ही प्रयोग हमें करना है। और फिर हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। तो ड्राई फ्रूट्स मैंने यहाँ पर गोले कस लिए हैं, कद्दूकस किया है गोले को, और काजू और बादाम लिए हैं। तो थोड़ा सा इसको हम रोस्ट करेंगे, बहुत जल्दी से रोस्ट हो जाएंगे। और जो किशमिश है वो बाद में हमें डालने हैं। जब आपको लगे ना कि बिल्कुल ये रोस्ट हो गए हैं तब हम इसमें थोड़ी सी किशमिश डाल देंगे, क्योंकि अगर पहले किशमिश डालेंगे ना तो फिर वो जल जाती है, तो इसलिए बाद में मैंने थोड़ी सी इसमें किशमिश डाल दी है। इसके अलावा जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद है, जो भी अवेलेबल है, वो सारे ड्राई फ्रूट्स आप डाल सकते हैं। और जो ड्राई फ्रूट है उनका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, हल्का सा जब ब्राउन हो जाएगा तब हम इन्हें हटा लेंगे। देखिए हल्का सा इनका कलर चेंज हो गया, अब गैस को बंद कर देंगे। अभी इधर जो धनिया हमने रोस्ट किया था उसको हम पीस लेंगे। तो मिक्सी के जार में हमें अच्छे से इसको पीस लेना है और ना इसको बारीक पीसना है, दरदरा नहीं पीसना है। तो अच्छे से आप मिक्सी में इसको पीस लीजिएगा। तो देखिए यहाँ पर मैंने मिक्सी में पीस लिया है इसको। अब एक प्लेट में हम इसे निकाल लेंगे और अब तक ये ठंडा हो गया होगा बिल्कुल। तो जब हम ड्राई फ्रूट्स वगैरह रोस्ट करते हैं ना उस टाइम पर ये धनिया ठंडा हो जाता है। उसके बाद इसमें हम मीठा डाल लेंगे। तो बूरा या पिसी हुई चीनी या शक्कर, जो भी मीठा आप खाना पसंद करते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग दो या तीन चम्मच जितना भी आप खाना पसंद करते हैं उतना हम डाल लेंगे। उसके बाद जो हमने ड्राई फ्रूट्स रोस्ट किए थे वो सारे हम इसमें डाल लेंगे। देसी घी हमें इसमें ऐड करना है, तो एक दो चम्मच आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग देसी घी इसमें डाल लीजिए। अच्छे से सब चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे और हमारी बहुत ही टेस्टी सी dhaniya panjiri बनके तैयार हो जाएगी। dhaniya panjiri का प्रसाद जरूर बनाना है और हो सके ना, वैसे तो बाजार में भी मिलता है, लेकिन जब प्रसाद हम बनाते हैं तो घर के बनाए हुए प्रसाद की अलग ही बात होती है। थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ी मैंने इसमें डाल दी ताकि अच्छी सी खुशबू आ जाए। और जब हम लड्डू गोपाल जी को भोग समर्पित करते हैं ना तो उसमें तुलसी दल हम जरूर डाल लेते हैं। तो लीजिए जी, बहुत ही टेस्टी सी हमारी dhaniya panjiri बनके तैयार है। अब मैंने रख दिया इसमें एक तुलसी का पत्ता। चलिए अब हम अपने छोटे से नन्हे से लड्डू गोपाल जी को इसका भोग लगाते हैं। जन्माष्टमी आप भी dhaniya panjiri का प्रसाद जरूर बनाएं। रात को जो भगवान श्री कृष्ण जी का जन्म होता है तो सबसे पहले उन्हें dhaniya panjiri का ही भोग लगाया जाता है। और रात को जब आप भी व्रत खोलेंगे तो सबसे पहले dhaniya panjiri का प्रसाद खा के ही व्रत खोलना है। तो लीजिए जी, हमारे लड्डू गोपाल जी के भी दर्शन मैं आपको करा देती हूँ। तो हम आ गए हैं अपने लड्डू गोपाल जी के पास, उनको हम dhaniya panjiri का ये प्रसाद समर्पित करेंगे। आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना।
और अगर ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे।